नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE ADDA FOR STUDY channel पे। फिर से दोस्तों आप सभी के बीच आज लेटेस्ट अपडेट के साथ में इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे नई शिक्षक भर्ती को लेकर, साथ में छत्तीस पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थी खुशखबरी के बारे में, कम गुणांक वाले जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी बात करने वाले हैं। तो वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आप यूपीटीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया टीईटी चैंपियनशिप टेस्ट, जिसको आप लाइव अटेम्प्ट कर सकते हैं 6 दिसंबर 2020 शाम 6 बजे से। ये टेस्ट 60 मिनट का होगा। ईवीएस, हिंदी, इंग्लिश और मैथ के इसमें क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। फर्स्ट रैंक वालों को मिलेंगे 5000 के अमेजॉन वाउचर्स, सेकंड और फिफ्थ रैंक वालों को 1000, सिक्स्थ और टेंथ रैंक वालों को मिलेंगे 500 अमेजॉन वाउचर्स। इतना ही नहीं, ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया TET T twenty daily test series top educators के द्वारा, जिसमें सीडीपी, इंग्लिश, हिंदी और अदर सब्जेक्ट के जो टेस्ट हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। साथ ही करंट अफेयर का एनालिसिस भी आप सभी को मिलेगा टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। 1 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं शाम 6 बजे से। ज्यादा जानकारी की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल free.
India largest learning platform Unacademy आपके लिए लेकर आया है।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया rapid revision series on CET paper 1 के लिए 4 दिसंबर से 8 दिसंबर तक, जिसमें आपको मिलेंगी फ्री क्लासेस ईवीएस के लिए, संस्कृत, हिंदी, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, साथ में सीडीपी के लिए। सबकी टाइमिंग आप सभी के सामने दी गई है। इन सभी क्लासेस को आप एक्सेस कर सकते हैं अनअकैडमी पर, वो भी बिल्कुल फ्री। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया mega quiz series for MP TET, जिसमें आपको मिलेंगी फ्री लाइव क्लासेस अनअकैडमी पर 8 दिसंबर से 10 दिसंबर तक। लाइव क्लासेस का शेड्यूल आपके सामने दिया गया है, 9 बजे, 11 बजे, 12 बजे से। इन सभी लाइव क्लासेस को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अनअकैडमी पर, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल फ्री।
अनअकैडमी पर प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप अनलॉक कर सकते हैं बहुत सारे फीचर्स को, घर से बैठकर लाइव पढ़ सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं सभी कोर्सेज पर, प्रैक्टिस टेस्ट अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा। साथ ही जो बैच कोर्सेज होंगे उनको भी एक्सेस कर सकते हैं, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी मिलेगी, साथ ही एग्जॉस्टिव कवरेज होगी सभी सिलेबस पर, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा, साथ ही लाइव टेस्ट आप सभी अटेम्प्ट कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा पीडीएफ फॉर्मेट में। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। टीईटी के लिए आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं 1 मंथ, 3 मंथ, 6 मंथ और 12 मंथ की, ONLINE ADDA के रेफरल कोड के साथ आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट। सभी कोर्सेज के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन काफी है। आज ही सब्सक्रिप्शन लें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन।
तो जैसा कि आप सभी को पता है कि 69,000 शिक्षक भर्ती अब पूरे तरीके से कंप्लीट होती हुई दिखाई दे रही है। मैं ये भी कह सकता हूँ कि कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि एक बार नियुक्ति पत्र बढ़ जाते हैं तो ऐसे में भर्ती प्रक्रिया पूरे तरीके से कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद में जो विद्यालय आवंटन होगा वो आपको यहाँ से देखने के लिए मिलेगा और नियुक्ति पत्र आपको कल मिलने वाले हैं। इससे पहले आप सभी के मन में बहुत सारे सवाल होंगे, चाहे वो N C B C, M R C से संबंधित हो, इसके बारे में आप सभी को बता देंगे, क्योंकि नीचे हमने लिखा हुआ है कि सभी मुद्दों से राहत मिली है। लेकिन उससे पहले जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, साथ में शेयर कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें जिन्होंने कर लिया है, थैंक यू वेरी मच। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 69,000 शिक्षक भर्ती को लेकर ONLINE ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से हर वक्त आप लोगों की जो आवाज़ें उठाएगी, हमेशा आप लोगों के साथ में खड़े रहे। ऐसे में आप लोगों को पता ही कि 5 दिसंबर को आपका जो कहीं ना कहीं यहाँ से शासन आदेश जारी हुआ था और 5 तारीख को ही नियुक्ति पत्र मिलने वाले हैं। हालांकि फ़र्क सिर्फ इतना है कि 2 साल तक लंबी पीड़ा अभ्यर्थियों ने झेली है और उसके बाद में भर्ती संपन्न होती हुई दिखाई दे रही है।
लेकिन ऐसे में पिछले दो साल के अंदर जितनी भी परेशानी अभ्यर्थियों ने झेली, उसी प्रकार हमारी तरफ से आप सभी को तमाम अपडेट देकर बहुत सारी परेशानियों के बीच में आप सभी को कहीं ना कहीं अप टू डेट रखा गया। उसके लिए कहीं ना कहीं आप सभी को तो पता ही है, लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इसके अलावा बहुत सारे ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो पिछले दो साल से नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। अब कहीं ना कहीं नई शिक्षक भर्ती का शुभारंभ होना चाहिए। रोज़ मैं देखता हूँ अभ्यर्थी TWITTER वार करते हुए दिखाई देते हैं, मंत्री सांसद को भी ज्ञापन सौंपते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि सरकार अगर भर्ती के लिए एक्टिव है तो जल्द भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी करवाया जाए। लेकिन अभी भी कुछ ऐसे अभ्यर्थी हैं जो नई शिक्षक भर्ती का इंतजार तो कर रहे हैं, लेकिन अपनी तरफ से एफर्ट्स करते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को हमेशा ही आगे आना पड़ेगा। जैसे कि उनहत्तर हज़ार शिक्षकों ने अपनी नौकरी के लिए समय समय पर आगे आकर अपनी मांगें रखी और कहीं ना कहीं जिस प्रकार सरकार की तरफ से जानकारियाँ दी जा रही हैं कि मार्च के अंदर आप लोगों का यहाँ से यूपीटीईटी कंप्लीट हो जाएगा, तो ऐसे में एक महीने के अंदर ही नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो निकलवाया जाए, जिससे कि आगामी समय के अंदर और भी अभ्यर्थियों को राहत मिले। क्योंकि अब यहाँ पे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पूरे तरीके से कंप्लीट हो गई है। नई शिक्षक भर्ती की मांग रखना भी जायज़ है। पहले सरकार से जब हम कहा करते थे नई शिक्षक भर्ती के बारे में, उनके पास जवाब होता था कि प्राइमरी में एक पहली शिक्षक भर्ती निकली हुई है जो अभी तक पूरी नहीं हुई है, तो ऐसे में नई शिक्षक भर्ती कैसे आएगी। दूसरी तरफ आप सभी को बताएं, शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होना है, उसकी वजह से वैकेंसी डिले हो रही है, चाहे वो जूनियर शिक्षक भर्ती हो। तो ऐसे में सरकार पर लगातार प्रेशर बनाना पड़ेगा। बहुत सारी रणनीतियाँ आप सभी के साथ में साझा की जाएंगी, लेकिन कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों को जोड़ने की आवश्यकता है। लगातार नई शिक्षक भर्ती को लेकर मैं एक यहाँ से बना दूंगा आप लोगों के लिए ग्रुप, जिसके माध्यम से आप लोग जो अपनी आवाज़ है बुलंद कर पाएंगे, क्योंकि अब नई शिक्षक भर्ती का शुभारंभ होना चाहिए, जिससे कि आगामी समय के अंदर जो बेरोजगार अभ्यर्थी हैं उनको एक नौकरी के लिए कहीं ना कहीं एक टारगेट सेट करके बैठ जाएं कि भाई चार से पाँच महीने के अंदर हमें यहाँ से एक भर्ती आने वाली है, जिसमें हमें अपनी एक सीट रिजर्व करके रखनी है। क्योंकि अगर आप लोग एक्टिव हो जाएंगे तो सरकार को स्वयं एक्टिव होना पड़ेगा, जैसा कि आप सबने समय समय पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर देखा ही है। तो ये तो बात हो जाती नई शिक्षक भर्ती के बारे में, हालांकि यूपी टेट होने के बाद में आएगी, जो कि मैंने आपको बताया है, लेकिन उससे पहले हमें जो अपनी आवाज़ है वो लगातार शिक्षक भर्ती की जो मांग है वो रखनी पड़ेगी, हो सका तो आंदोलन भी करेंगे। वहीं दूसरी तरफ बात करें, छत्तीस पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थियों को तमाम विवादों से राहत मिल गई है। ऐसे में आज आखिरी दिन था काउंसलिंग का, जो कि कंप्लीट हो गया है। दो साल की लंबी पीड़ा का अंत हो चुका है। तो यहाँ पर जो अभ्यर्थी काउंसलिंग कराने पहुंचे हुए थे उनको कल यहाँ पर नियुक्ति पत्र मिलने वाले हैं। बहुत सारे अभ्यर्थियों के तमाम सवाल हुआ करते थे संशोधन वगैरह को लेकर। हालांकि देखा गया कि प्राप्तांक पूर्णांक वाले अभ्यर्थियों को छोड़कर बाकी सबकी यहाँ पे गलतियों को ध्यान में रखते हुए, मार्क करते हुए उनको यहाँ पे नियुक्ति पत्र निर्गत करने का जो आदेश है वो दे दिया गया है। तो ऐसे में पहली बात तो ये है कि जो भी अभ्यर्थी जहाँ पे नियुक्ति पत्र लेने जाएं, जानकारी ले लें कि आपके ज़िले के अंदर कहाँ पे नियुक्ति पत्र मिलने वाले हैं, जिससे कि आपको कोई समस्याओं का सामना ना करना पड़े।
तो ऐसे में जहां आप लोगों ने काउंसलिंग करवाई होगी वहां पे इस प्रकार के नोटिस चस्पा कर दिए गए होंगे, जिससे कि आपको जानकारी मिल जाएगी। इसके अंदर भी आप सभी के सामने आ जाता है कि पाँच तारीख को आपको नियुक्ति पत्र मिलने वाले हैं। अगर हम बात करें राजकीय इंटर कॉलेज महुआ के अंदर, जो कि मिर्ज़ापुर की जो बात है वो की जा रही है, और भी तमाम नोटिफिकेशन जारी हो रहे हैं। ये सारे के सारे नोटिफिकेशन अपने TELEGRAM चैनल साथ में अगर बात करें हमारी जो आप सभी को पता Website पे शेयर कर दिए जाएंगे। लेकिन इसके अलावा एक बड़ी बात यहाँ पे देखने के लिए मिल रही थी अभ्यर्थियों के अंदर, जो कि थी एमआरसी की सुनवाई को लेकर। बहुत सारे अभ्यर्थी पूछ भी रहे थे, तो ऐसे में आप सभी को बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में तो आज सुनवाई हुई नहीं है। लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करें, जैसा कि आप सभी जानते हैं जो मामला लगा हुआ था एनसीबीसी के अंदर, वहाँ से भी कोई अपडेट ऐसी देखने के लिए नहीं मिली जिसके माध्यम से ये कहा जाए कि आज क्या क्या अपडेट देखने के लिए मिली। हालांकि मामले की सुनवाई बारह बजे से होनी थी, तो ऐसे में अगर कोई अपडेट निकलती तो आपको बता दिया जाएगा। लेकिन अगर सिंपल शब्दों में कहा जाए तो छत्तीस पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थियों को फिलहाल के लिए तमाम मुद्दों से राहत मिल चुकी है, चाहे वो आंसर की का मुद्दा रहा हो या एमआरसी का मुद्दा हो या फिर कोई भी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो मुद्दा लगा हुआ है। अगर बाद में सुनवाई होगी तो आपको देखने के लिए मिलेगा जो भी होगा। लेकिन फिलहाल पूरे तरीके से नियुक्ति पत्र का जो रास्ता है वो साफ हो चुका है। बहुत सारे अभ्यर्थी कहीं ना कहीं काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, ऐसे में कल उनको यहाँ से नियुक्ति पत्र मिलने वाले हैं और आगामी समय के अंदर उनके नाम के आगे से जो बेरोजगार का टैग है वो पूरे तरीके से हट जाएगा। तो भावी शिक्षकों को ढेर सारी शुभकामनाएं और बड़ी खुशखबरी के साथ एक नई ज़िंदगी में आप सभी का स्वागत भी होगा। तो ऐसे में ये तो बात हुई थी छत्तीस हज़ार के बारे में, लेकिन दूसरी तरफ कम गुणांक वाले अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। सुबह से अभ्यर्थी पूछें सर सीटों की संख्या कितनी रही है, और बहुत सारे अभ्यर्थी कहीं ना कहीं मेरिट को लेकर भी परेशान हैं। हालांकि सोशल मीडिया पर कल एक अफवाह वायरल हो गई थी जिसके माध्यम से कहा जा रहा था कि थर्ड काउंसलिंग नहीं होने वाली है, जिसके बारे में मैंने आप सभी को स्वयं बताया था कि आपकी थर्ड काउंसलिंग हंड्रेड परसेंट होगी। इसको लेकर बेसिक शिक्षा मंत्री सर से मुलाकात करने का जो प्रयास है वो भी किया जा रहा है। नियुक्ति पत्र वितरण की वजह से अभी मुलाकात का समय नहीं मिला है, जैसी जानकारी निकलेगी आप सभी के सामने रख दी जाएगी। लेकिन इस चीज़ को लेकर परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है कि थर्ड काउंसलिंग नहीं होगी, सरकार की पूरी तैयारियाँ हैं। जैसे ही मौका मिलेगा आपकी जो थर्ड काउंसलिंग है वो करवा ली जाएगी। सवाल आता है पदों की संख्या को लेकर, जैसा कि आप सभी को पता है आज शाम को काउंसलिंग समाप्त हुई है। संभवतः देर शाम तक सचिव की तरफ से कोई जानकारी दी जा सकती है, क्योंकि अभी तक कोई भी डाटा उनके पास उपलब्ध नहीं हुआ है। जानकारी लेने का जो प्रयास है वो किया जा रहा है। तो जहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिला अलग अलग जिलों के अंदर, जो कि सुबह के समाचार पत्रों के अंदर देखने के लिए मिला था। यहाँ पर अगर पदों की संख्या देखी जाए तो लगभग देखने के लिए मिल रही थी ढाई हज़ार के समथिंग। लेकिन ये अनंत में, जैसा कि आप सभी को बताया कि आज भी अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग करवाई होगी, तो जैसे ही पूरे तरीके से काउंसलिंग हो जाती तो आप सभी को कहा भी गया था कि चार से पाँच हज़ार सीटें खाली रहने की संभावना है।
हालांकि आप सभी को पता है कि आज के दिन के बाद में सुबह तक आपके सामने जानकारी पूरे तरीके से स्पष्ट होगी कि टोटल कितनी सीटें बची हैं, लेकिन ये बिल्कुल सत्य है कि थर्ड काउंसलिंग होगी, मैंने आपको बताया भी था। तो ऐसे में अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार करके रखिए। अब सवाल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि थर्ड काउंसलिंग में मेरिट कितनी कम जा सकती है। तो जैसा कि मैंने कई बार आप सभी को कहा है कि 5000 सीटें बचने की संभावना है, लग भी ऐसा रहा है कि 5000 से थोड़ी ज़्यादा बच जाए, लेकिन संशोधन में फैसला होने के बाद में आपको चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, सुबह तक का इंतज़ार करिए। लेकिन जैसा कि मैंने आप सभी को पहले कहा है कि अगर 5000 के आसपास सीटें बचेंगी तो यहाँ पे एक गुणांक तक मेरिट डाउन हो सकती है। एससी की 1133 सीटों को लेकर धरना प्रदर्शन होने वाला 7, 8, 9 को, तो वो अभ्यर्थी भी यहाँ पर जुड़ सकते हैं, जिससे कि जल्द आप लोगों का यहाँ से निस्तारण हो, बची हुई सीटों पर आपको काउंसलिंग देखने के लिए मिले। तो ऐसे में बहुत सारी बहुत सारी जगहों पर देखने के लिए मिला है कि सीटों की संख्या खाली रही है, लेकिन जैसा कि आप सभी को बताएं कि आज के बाद में सुबह तक आपके सामने आंकड़े देखने के लिए मिल जाएंगे कि कितनी सीटों पर थर्ड काउंसलिंग वालों को मौका मिलेगा, और लगातार उसकी जो प्रयास है वो ONLINE ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से भी किया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। So guys thank you, thank you for watching this video.